नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत मिश्रा आज Jansarokarmanch के माध्यम से आप सभी से रूबरू हो रहा हूँ और आज मैं बात करूँगा जो कोरोना काल के दौरान कलमकार मंच ने सभी साहित्यकारों के साथ मिलकर पहुंचाया, वैश्विक आपदा आई और इस वैश्विक आपदा के चलते केंद्र और राज्य सरकार ने अचानक से जो लॉकडाउन किया, वो लोगों के जहन में कभी ऐसी उनने सोचा भी नहीं था कि इस प्रकार से अचानक से लॉकडाउन हो जाएगा। लोग घरों में कैद हो गए, घर से निकल नहीं पा रहे थे। ऐसे में बहुत बड़ा संकट आया कि अचानक लॉकडाउन, लोगों को संभलने का मौका नहीं मिला, लोग घरों में कैद हो गए, गरीब तबके के सामने खाने का संकट आ गया। मजदूर वर्ग, प्रवासी मजदूर जो यहाँ बड़ी संख्या में मौजूद थे जयपुर में, वो ऐसे हालातों में सड़कों पर निकल पड़े अपने गांव की ओर, अपने घर की ओर। ऐसे हालात में सरकार ने हालांकि प्रबंध करने के प्रयास किए, लेकिन जैसा कि मैंने मेरी किताब Yahin Khai Hai Roshani Ka Gaon, उसमें भी जिक्र किया है कि सरकार ने प्रयास किए, लेकिन निचले स्तर पर सरकारी कड़ी कमजोर होने के कारण जरूरतमंदों तक सहायता नहीं पहुंची। अचानक जब ये घटनाक्रम हुआ तो लॉकडाउन को दो दिन हो गए थे। 27 मार्च को एक ऐसा ही मामला मेरे सामने आया कि रेलवे लाइन के किनारे किनारे 12 के 25-30 प्रवासी मजदूर, उनके परिजन, छोटे-छोटे बच्चे पैदल पैदल रेल लाइन के पास से गुजर रहे थे। जानकारी मिली, उनके लिए व्यवस्था करवाई, उनको रेस्क्यू किया गया। तब जब मैंने घर पर इस संबंध में उमा से चर्चा की तो उमा का कहना भी यही था कि ये संख्या कम है, लेकिन संख्या बढ़ सकती है, तो इसमें हम क्या करें।
विचार आया, सबके साथ मिलकर हमने एक अस्थायी रसोई स्थापित की। अस्थायी रसोई स्थापित करके प्रतिदिन लोगों को शुरू में शुरुआत हमने लक्ष्य रखा कि तीन चार सौ लो, लोगों को सुबह है और तीन चार सौ लोगों को शाम को खाना पहुंचाया जाए। लेकिन धीरे धीरे ये संख्या बढ़ने लगी, क्योंकि हमारे पास इतने संसाधन नहीं। मेरे व्यक्तिगत जो मित्र हैं उनका सहयोग लिया और सबका लिया, लेकिन उससे ज़्यादा लोगों की मदद हम नहीं कर पा रहे थे। तब लगा कि नहीं, इसमें कलमकार से जुड़े जितने भी साहित्यकार हैं देश भर के, उनको भी इस अभियान से जोड़ना चाहिए। अब मुझे सभी कलमकारों पर गर्व है कि उन्होंने अपनी ओर से यथा योग्य योगदान दिया। एक छोटी सी मैंने अपील की, हालांकि अखबार वगैरह सब होते हैं, लेकिन अखबारों में आप जानते हैं कि इस प्रकार की अपीलें नहीं चलती हैं, लेकिन सोशल मीडिया इसका एक बहुत बड़ा माध्यम बना। हमने अपील जारी की और उस अपील के परिणाम ये निकले कि देश भर से हमें सहायता मिलनी शुरू हुई, देश भर के कलमकार, और सबसे बड़ी बात कि देश जो बड़े स्थापित साहित्यकार हैं उन्होंने केवल योगदान ही नहीं दिया, बल्कि बराबर हमें इस चीज़ के लिए प्रेरित किया, हमें सलाह दी कि कैसे और क्या करना चाहिए। लोगों को हमारी चिंता भी थी, पूरी टीम कलमकार लगी हुई थी, तो लोगों को चिंता भी थी कि इस कोरोना जैसी भयानक आपदा के समय किस प्रकार से लोगों के बीच जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कहीं ये कोरोना की चपेट में ना आ जाएं। लेकिन हमने इस चीज़ का पूरा ध्यान रखा। जो गाइडलाइन थी सरकार की कि सोशल डिस्टेंस, उसके अलावा सब जने हम मास्क पहन के, ग्लव्स हाथों में पहन के, सैनिटाइजर रखते थे, जिनको भी हम खाने के पैकेट देते थे, पहले उनके हाथ सैनिटाइज करवाते थे, फिर उनको खाना पकड़ाते थे। इस प्रकार जब ये सिलसिला एक बार शुरू हुआ तो हमें लगने लगा कि नहीं, हमें तो और ज़्यादा कर सकते हैं, हम और ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर वो धीरे धीरे और ज़्यादा और ज़्यादा होते होते हम रोज़ाना के आठ हज़ार लोगों तक खाने के पैकेट पहुंचाने लगे।
यहाँ एक बात के लिए मैं आप सबका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि हमने जो लोगों को खाना दिया वो कोई फॉर्मेलिटी नहीं थी। जो खाना हम हमारे घर में खाते हैं जिस स्तर का, उसी स्तर को हमने वहाँ बरकरार रखा। रोटियाँ जो है देशी घी लगवा के, और सब्जियाँ ऐसा नहीं कि मंडी से कोई बची खुची सब्जी लेके आ जाएँ और वो बनवा के बांट दें, नहीं। हर दिन हम सब्जी, कभी दाल, कभी छोले, कभी चपाती के अलावा पूड़ी, ये सब चलता रहा। और इस का परिणाम आप देखिए कि ऐसे ऐसे लोग जुड़े हमसे कि जयपुर के एक मशहूर कैटरर्स हैं, अग्र-, अग्रवाल कैटरर्स विद्यानगर, हमारे इस काम से वो इतना प्रभावित हुए कि हमारी एक साहित्यकार हैं, वरिष्ठ साहित्यकार लक्ष्मी शर्मा जी, उनसे उनके पारिवारिक संबंध हैं, तो उनके माध्यम से आप ये देखिए करीब 2000 देशी घी के गे-, घेवर, जिसकी कीमत लगभग शायद 4-5 लाख रुपए होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने हमारे माध्यम हमारे को दिए कि हम उन घेवरों को, जिन लोगों को हम खाना बांट रहे हैं उनको वो घेवर हम बांटें। ऐसे ही हमारे जैन समुदाय के लोग हैं यहाँ, उन्होंने महावीर जयंती के दिन कि मक्खन बड़े और पेठे देशी घी के, कि ये हम जनता में बंटवाना चाहते हैं, हमने वो बांटे। धीरे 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 सिलसिला चल रहा था। एक लॉकडाउन हुआ, फिर उसके बाद दूसरा लॉकडाउन हुआ, फिर उसके बाद तीसरा लॉकडाउन हुआ, चौथा भी हुआ। हमारे पास संसाधन कम पड़ते थे, लेकिन धीरे धीरे वापस से लोग जुड़ जाते थे। एक मिनट, अरे एक मिनट, एक मिनट, माफी चाहूंगा, अरे भाई एक मिनट, लाइव चल रहा हूं मैं ना, एक मिनट। धीरे धीरे संसाधन जुटते गए, काम होता गया। रास्ते में कई अड़चने भी आई, क्योंकि जरूरी नहीं कि जो आप काम कर रहे हैं सब उसकी तारीफ ही करें, विरोध करने के लिए भी कई लोग आपको मिल ही जाएंगे, वो शायद उनकी आदत में शुमार होता है। ऐसे बहुत जगह किस्से आए, लोगों ने तो बद्दुआएं तक दी कि आप जो इस प्रकार कर रहे हैं इससे आपका भला नहीं होगा। जब हमने इसकी पड़ताल की, क्योंकि मैं खुद पत्रकारिता के पेशे से रहा हूँ, जब हमने इसकी पड़ताल की तो पता चला कि वो चाहते थे कि हम, जबकि वो सक्षम थे, कि लेकिन हम उनको भी मुफ्त में खाना पहुंचाएं, उनको अपने घर में खाना नहीं बनाना पड़े, या हम कच्चा राशन उनको उपलब्ध करवाएं।
और ऐसे लोगों को हमारी टीम ने नजर नज़रअंदाज कर दिया। इसी के चलते इस टाइप के कई जगह तो ऐसे ऐसे लोग आते थे कि आप यहाँ खाना क्यों बांट रहे हैं, यहाँ तो आते हैं कई लोग बांटने, लेकिन हमने यहाँ देखा जिन लोगों को हम खाना बांट रहे थे उन लोगों ने हम पे विश्वास किया और हमको उन पे विश्वास था कि जहाँ जहाँ हम खाना बांट रहे थे वो सब सिर्फ हमारा इंतज़ार करते थे। बड़े बुजुर्ग, बच्चे, उन हालातों को शायद मैं शब्दों में बयां नहीं कर सकता। भरी दोपहरी में बारह बजे, साढ़े बारह बजे, एक बजे कहीं हल्की सी छाया तलाशते हुए दीवार के किनारे बैठ के वो इंतज़ार करते थे कि हाँ हमारी गाड़ी पहुंचेगी और उन्हें खाने के पैकेट देगी। जब खाना बांट रहे थे उस दौरान ये भी चीज़ हमारे देखने में आई कि छोटे-छोटे बच्चे, एक साल का, डेढ़ साल का, दो साल का, तीन साल का, वो रोटी नहीं खा सकते या खा भी सकते हैं तो बहुत कम। उनके लिए दूध, बिस्किट ये आवश्यक है। तब हमने ऐसी जगहों पर जहाँ छोटे-छोटे बच्चे थे उनके लिए दूध, बिस्किट की भी व्यवस्था की और निरंतर चारों लॉकडाउन के दौरान उन तक बिना किसी बाधा के हम जो एक बीड़ा उठाया था उसको पूरा किया। अनुपमा तिवारी जी जो साहित्यकार भी हैं, हमारी कलमकार की साथी भी हैं, उन्होंने जब हमें काम करते देखा तो अजीम प्रेम जी फाउंडेशन की मदद से पैंसठ कच्चे राशन के किट उपलब्ध करवाए, जो हमने जो जरूरतमंद परिवार थे उनको बांटे। मेरा मानना है शुरुआत भले से मैंने अकेले की हो, लेकिन जिस प्रकार से धीरे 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 पूरा कलमकार परिवार, मेरे निजी मित्र वगैरह जुड़ते गए, उससे बहुत आसान हो गया चारों लॉकडाउन के दौरान ज़रूरतमंदों, दिहाड़ी मजदूरों और गरीब तबके के लोगों की मदद करना। मैंने ये बाहर का मोर्चा संभाल रखा था, घर का पूरा मोर्चा उमा ने संभाल रखा था, क्योंकि कलमकार की 26 किताबें आ रही थीं, मार्च में किताबें आनी थीं 20 किताबें, लेकिन लॉकडाउन के दौरान छह किताबें और बढ़ गईं, जिसमें एक समय मेरी किताब भी जो यहीं कहीं ही है, रोशनी का गांव।
इस समय ने समय ने मेरी भी बचत की कि मेरे को भी लिखने का मौका दे दिया। और इस पूरे घटनाक्रम जो चारों लॉकडाउन के दौरान रहा, उसी को इस किताब में समाहित किया गया है। बहुत से किस्से हैं, बहुत से अनुभव हैं, जिनको शायद मेरा मानना है कि चंद शब्दों में या चंद पन्नों में नहीं समेटा जा सकता। ये अपने आप में एक इतिहास है जो चारों लॉकडाउन के दौरान जिन लोगों ने भोगा, जो जो पीड़ाएँ भोगी, भले से आज लॉकडाउन खुल चुका है, लेकिन आज भी पहले से ज़्यादा बदतर हालात होते जा रहे हैं। दिन ब दिन कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है। ये हमारी लापरवाही से, हमारी लापरवाही है कि हम जो गाइडलाइन है उसकी पालना नहीं कर रहे। लॉकडाउन के दौरान भी ऐसा हमने देखा, खासतौर से युवा वर्ग, वो नियमों को ताक में रख के आ जाते थे सड़कों पर, लेकिन पुलिस और प्रशासन ने सख्ती दिखाई। उस सख्ती का परिणाम यह हुआ, कई गिरफ्तारियाँ हुई, कई चालान कटे, लेकिन अब क्योंकि लॉकडाउन खुल चुका है, कोई पाबंदी नहीं है, तो लोग अपनी मनमर्जियां कर रहे हैं। और वो ऐसा करके खुद को नहीं, अपने परिवार को, अपने क्षेत्र को, अपने समाज को, सबको संकट की स्थिति की ओर ले जा रहे हैं। दोस्तों, कोरोना के कारण जो तकलीफें गरीब तबके ने या दिहाड़ी मजदूरों ने या प्रवासी मजदूरों ने झेली, इतना ही नहीं, वो पीड़ाएँ हम लोगों ने भी झेली, मध्यम वर्गीय परिवारों ने भी झेली। तो सबसे बड़ी चीज जो है वो ये है कि ऐसे संकट में एकजुट होकर जब तक हम आगे नहीं आए तब तक शायद हम अपने जीवन में कुछ कर नहीं सकते।
आप सब लोग देखिए कि इस मुहिम के कारण खाली जयपुर नहीं, हम जयपुर में मदद कर रहे थे, लेकिन देश भर से जो कलमकार जुड़े हुए थे उनके माध्यम से हमारे पास सूचनाएं आ रही थी। पता लग रहा था कि देश के अन्य जगहों पे भी कलमकार से प्रेरित होकर वहाँ के साहित्यकारों ने, कलमकारों ने स्थानीय लोगों की मदद से अपने अपने क्षेत्र में जरूरतमंदों की मदद करना शुरू कर दिया। और हम हमसे भी जानकारी लगातार साझा कर रहे थे कि हाँ, उनके क्षेत्र में ये काम किए जा रहे हैं, ये काम किए जा रहे हैं, इतने लोगों की मदद की गई, इतने लोगों का सहयोग किया गया। ये सिलसिला चलते चलते जयपुर में भी और जो संस्थाएं थी, साहित्यिक संस्थाएं जयपुर में बहुत सी हैं, इनमें एक संस्था है नारी कभी ना हारी, उसकी जो संस्थापिका हैं वीणा चौहान जी, उन्होंने सहयोग भी किया कलमकार को। बाद में इस चीज़ को भी स्वीकार किया क्योंकि उनकी संस्था की ओर से उन्होंने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री सहायता कोष में भी सहयोग किया था, लेकिन बाद में उनने खुद ये चीज़ महसूस की कि कलमकार में जो सहयोग राशि जारी है उसका उपयोग तत्काल हो रहा है। सर, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री सहायता कोष में जाने वाली राशि का, क्योंकि सरकार की अपनी एक प्रक्रिया होती है, ऐसा नहीं कि आज आपने उनको सहयोग किया और वो तुरंत उनने आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद वो सहयोग उनने पब्लिक तक पहुंचा दिया, ऐसा नहीं होता। एक प्रक्रिया होती है सरकारी। लेकिन हमें जो सहयोग मिल रहा था उसका हम तत्काल इस्तेमाल कर रहे थे। ये सब जो चल रहा था इसमें हमें हमें भी सरकारी सहयोग भी मिला। सरकारी सहयोग वैसे नहीं, सरकारी सहयोग इस स्तर पे कि कुछ जगह जहां हम खाना बांट रहे थे, हमारे पास मैन पावर की कमी थी, तो हमने जो स्थानीय थाने थे वो लोग अपने क्षेत्र की जनता में खाना बांट रहे थे, हमने उनसे संपर्क किया, हम उन्हें खाने के पैकेट देते थे, वो अपने क्षेत्र में उनका वितरण करते थे। फिर हमारे यहाँ जो तैयारी हो रही थी उसमें हमारे एक मित्र हैं ठाकुर श्याम सिंह जी और राजकुमार बाफना जी, उन्होंने सहयोग किया। रोजाना हमारे खाने के पैकेट में 700-800 खाने के पैकेट रोजाना वो हमारे पास भिजवाते, जिससे हम वितरित करवाते। इसी प्रकार हमारे कलमकार साथी जयपुर ग्रामीण में तैनात पुलिस उपाधीक्षक सुनील शर्मा जी, वो भी अपनी ड्यूटी निभा रहे थे, साथ में हमें भी सहयोग कर रहे थे कि कभी खाने के पैकेट भिजवा देते थे बांटने के लिए, कभी जो हम राशन के किट दूर दराज के इलाकों में हमें भेजने होते थे या कर्फ्यूग्रस्त इलाके में भेजने होते थे तो वो उनके माध्यम से हम पहुंचा देते थे। जो पूरे कोरोना काल के दौरान जो अनुभव रहे, शायद बड़ा कई बार मन व्यथित होता है। मजदूर नंगे पैर जा रहे हैं, भूखे जा रहे हैं, प्यासे जा रहे हैं, कोई व्यवस्था नहीं। ऐसा नहीं कि खाली हम ही कर रहे थे, बहुत सी संस्थाएं इस प्रयास में लगी हुई थीं, कई संस्थाएं हमें सहयोग कर रही थीं। उन्हीं में एक संस्था है साहित्य समर्था। नीलिमा टिक्कू जी का फ़ोन आया कि नहीं, आपके इस अभियान में हम भी सहयोग करना चाहते हैं। वो चाहती थी कि कहीं उनके नाम का जिक्र ना हो कि उनने सहयोग किया है, लेकिन ये हमारे लिए संभव नहीं था। और ऐसा बहुत से हमारे साहित्यकार साथी और मित्र ये चाहते थे कि भाई हम जो सहयोग कर रहे हैं उसका जिक्र कहीं नहीं हो, लेकिन पारदर्शिता कलमकार मंच की पहली शर्त है। इसी कारण हमारे पास जो सहयोग आता था उन उस उन सहयोगियों की पूरी हम सूची जारी करते थे सोशल मीडिया के माध्यम से। साथ ही जो हम काम करते थे उसकी भी जानकारी हम सबको पहुंचाते थे। उससे, इस पारदर्शिता से एक सकारात्मक वातावरण बना, अधिक से अधिक लोग इससे जुड़ते गए। हमारे साथी महेश कुमार जी, मैं जब भी जगतपुरा से निकलता, उनका निवास वहीं पे, उनसे फ़ोन पे बात होती, लेकिन क्योंकि निकलना नहीं होता था, घरों से नहीं निकल पा रहे थे, हम निकल रहे थे, लेकिन बहुत से हमारे साथी थे। हमारे वरिष्ठ साथी और कलमकार के संरक्षक डॉक्टर ईश तल, वो ईशमू तलवार, डॉक्टर सत्यनारायण, नंद भारद्वाज जी, मिलाप चंद जी डांडिया, ऐसे बहुत से लोग निरंतर हमारा हमारी हौसला अफजाई कर रहे कर रहे थे। संध्या चौधरी जी नाबार्ड की, वो मधु कांकरिया जी, कई लोग तो ऐसे थे जो निरंतर हमें एक बार नहीं, तीन तीन बार, चार चार बार, जितेंद्र भाटिया जी, मैं जिन्होंने तीन तीन चार चार बार वापस से सहयोग राशि की, हमारे मुख्यमंत्री के ओएसडी फारूक आफरीदी साहब, नाम लूँ तो नाम बहुत लंबी लिस्ट है, लेकिन मैं उन सभी सहयोगियों का और मेरे इस पूरे मिशन में मेरे साथ जो जुटी थी टीम टीम कलमकार, उन सबका मैं तहे दिल से आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे इतनी मजबूती प्रदान की, मुझे इतनी ताकत दी कि पूरे चार लॉकडाउन के दौरान हमने सफलतापूर्वक इस कार्य को अंजाम दिया। आप सोचिए, खाना पहुंचाना, बांटना, ये सब ये सब तो चल रहा था, लेकिन इसमें भी बहुत सी बाधाएँ आती थी हमारे सामने। कई बार गाड़ियाँ खराब हो जाती थी। एक दिन तो ऐसा हुआ कि एक साथ तीन गाड़ियाँ हमारी खराब हो गईं। ऐसे में हम लोग एक्टिवा पे, मेरे को एक्टिवा चलाए हुए बरसों हो गए, लेकिन एक्टिवा पे हम लोग गए खाना बांटने, बांटा। जिनको हम खाना बांटते थे वो मतलब उनकी स्थिति ये थी, जिनको हम खाना बांटते थे, कि वो आश्चर्य करने लगे कि एक्टिवा पे खाना बांट रहे हैं। लेकिन क्योंकि हमारी, हम हमारी ज़िम्मेदारी समझते थे, हमें मालूम था कि वो लोग हमारा इंतज़ार कर रहे हैं, तो हम बिल्कुल जो है ये मतलब स्थिति ये थी कि हमारे एक मित्र हैं जय कुमार जैन, बहुत संपन्न परिवार से हैं। जब हमारे गाड़ियाँ खराब हुई, मैंने उनको फ़ोन किया, मेरे बड़े भाई की तरह हैं, मैंने फ़ोन किया, मैंने आपकी गाड़ी चाहिए, कहने आप आओ ले जाओ। जब आप, मैं गया, आप खुद सोचिए, क्योंकि कोरोना काल में लोगों ने अपने घर पे भी जो काम करने वाले थे उनको बुलाना बंद कर दिया था। ऐसे में जब मैं गया उनके यहाँ गाड़ी लेने, तो वो खुद उस गाड़ी को साफ कर रहे थे, क्योंकि पंद्रह बीस दिन से खड़ी हुई थी गाड़ी, गंदी हो चुकी थी, उस गाड़ी को वो खुद साफ कर रहे थे। मतलब ऐसे ऐसे वाकया हमारे OP Sharma ji retired RAS अधिकारी हैं, उनसे कहा, श्याम हमारे मित्र मेरे छोटे भाई की तरह हैं, ठाकुर श्याम सिंह, उनने कहा कि भाई गाड़ी चाहिए। उन्होंने कहा मेरी गाड़ी खड़ी हुई है, आप ले जाइए, मैं कोटा हूँ पर मेरी गाड़ी घर पे खड़ी हुई है, आप ले जाइए। आप ये देखिए, करीब डेढ़ महीने उनकी गाड़ी का हमने उपयोग किया। ऐसे बहुत से साथी किसी ना किसी रूप में हमारे साथ जुटे रहे, डटे रहे।
शुरू में तो हम लोग स्वयं जाते थे हर जगह, लेकिन क्योंकि क्षेत्र बहुत लंबा होने लगा था, सूचनाएँ दूर दूर से आती थीं। दिल्ली से फ़ोन आया अश्विन कबीर का कि बीलवा में घुमंतु परिवार के सौ लोग हैं, उनके सामने खाने का संकट है। वहाँ उन लोगों का संपर्क नंबर दिया, उनसे बात की। बात की तो पता लगा कि साहब हमारे यहाँ केवल दोनों टाइम खिचड़ी बांटते हैं आके, और रोज़ रोज़ खिचड़ी नहीं खाई जा सकती। हमने उन्हें आश्वस्त किया और बीलवा जाकर उन्हें कच्चा राशन दे के आए। इसी प्रकार हमारे वरिष्ठ साथी चरण सिंह पथिक, उनके माध्यम से चंदालाल कालबेलिया, जिन्हें चंदू कालबेलिया के नाम से जानते हैं सब, बहुत अच्छे लोग कलाकार हैं, उनका फ़ोन आया तो वहाँ भी संकट था। हमने उप अधीक्षक सुनील शर्मा जी के माध्यम से वहाँ राशन के किट भिजवाए। हीना फ़िल्म की फ़ेमस कव्वाली देर ना हो जाए कहीं देर ना हो जाए के गायक मशहूर कव्वाल अमीन सावरी, फरीद सावरी, सावरी बंधु के नाम से जो फ़ेमस हैं, उनका फ़ोन आया कि उनके क्षेत्र में भी कुछ संकटग्रस्त परिवार हैं, लेकिन वहाँ कर्फ्यूग्रस्त इलाका होने के कारण हम नहीं जा सकते थे। उनके लिए हमने राशन के किट सुनील जी के माध्यम से भिजवाए। और बाद में बाद में जब लॉकडाउन समाप्त हो गया, तब ऐसा नहीं कि लॉकडाउन समाप्त होते ही संकट भी समाप्त हो गया। लोगों के सामने कोई रोज़गार के साधन उपलब्ध होने लगे और लोग, लोगों को है ना रोज़गार मिलने लगा है, या हमें मालूम था इस हालात एकदम से सामान्य नहीं होंगे। तब हमने जो हमारे पास धनराशि इकट्ठी हुई थी उससे कच्ची राशन सामग्री मंगाई और उसके किट बना बना के वो ज़रूरतमंद लोगों तक हमने पहुंचाए। खाना बांटने के लिए भी जहाँ हमें लग रहा था नहीं खाना वहाँ जाना ही चाहिए, जिनके पास बनाने के साधन नहीं है वहाँ खाना, तो इसके लिए हमने, जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया था, हमने अलग अलग क्षेत्रों में टीम बनाई थी। कुछ थाने के माध्यम से जो हम थाने के लोगों को जाकर दे देते थे और वो थाने की टीम जाती थी, वो अपने क्षेत्र में वितरित करती थी। इसके अलावा जैसे प्रतापनगर में द्वारका अपार्टमेंट है, बहुत बड़ा, वहाँ करीब 2000 लोग रहते हैं। तो एक दिन दैनिक भास्कर के वरिष्ठ संवाददाता रहे, रहे भाई सर्वेश भट्ट का फ़ोन आया कि इस प्रकार से वहाँ करीब 2000 लोग हैं और उनके सामने खाने का संकट है।
मैंने उन्हें बताया, मैंने इतने लोगों के लिए तो संभव नहीं है, लेकिन हाँ जितने लोगों के लिए संभव होगा उतना करेंगे। तो उनने वहाँ रमेश प्रजापति जी के नंबर मेरे को दिए। रमेश जी से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने बताया कि नहीं, बाकी सब तो और भी संस्थाएँ आ रही हैं, दे रही हैं, कि लेकिन करीब पचास साठ लोग हैं जिन तक जो वास्तव में बहुत ज़रूरतमंद हैं, उनको हम लोग गए। जब देने शुरू किए तब पचास साठ देने शुरू किए। बाद में स्थिति ये हुई थी कि डेली सुबह और शाम करीब डेढ़ डेढ़ सौ पैकेट हमने खाने के वहाँ देने शुरू किए। रमेश जी खुद आते थे कलमकार कार्यालय और यहाँ से खाने के पैकेट ले जाते थे। उनकी वहाँ जिम्मेदारी कर दी थी, उनकी और रतन जी की, कि द्वारकापुरी, सतलुज, घरौंदा, कीरों की ढानी, ये जो क्षेत्र है इसमें वो लोग खाने के पैकेट वितरित करेंगे। तो अलग अलग जगहों के लिए अलग अलग हम पैकेट देते थे कि द्वारकापुरी के लिए हम डेली डेढ़ सौ पैकेट सुबह, डेढ़ सौ पैकेट शाम को दे रहे हैं, घरौंदा के लिए डेढ़ सौ पैकेट सुबह, डेढ़ सौ पैकेट शाम को दे रहे हैं। इसी प्रकार मतलब अलग अलग क्षेत्रों में ज़रूरतमंदों की संख्या के हिसाब से हम खाने के पैकेट दे रहे थे। जगतपुरा में नंदपुरी टू और आगे खातीपुरा के भी आगे तक जो स्लेम बस्ती है, वहाँ तक के लिए, स्लम बस्ती तक के लिए हमने एडवोकेट गिरिराज प्रसाद जी हैं, वो खुद और उनकी पत्नी दोनों अपनी स्कूटी से ज़रूरतमंदों को खाना बांटने जाते थे। तो इस तरह से हमने अलग अलग जगह लोगों को जिम्मेदारी दे दी। तो उससे एक तो हमारा टाइम बचा और जो बहुत लंबा हमारा दौरा हो जाता था वो भी थोड़ा उससे भी हमारे को राहत मिली। नहीं तो पहले हम डेली हमारे को करीब 200 किलोमीटर भागदौड़ करनी पड़ रही थी, लेकिन अलग अलग क्षेत्रों में इसी प्रकार गोलियावास में, पांचावास, पांचावाला में, जयपुर के दूर दराज के इलाकों में सब जगह हमने यही किया कि सब जगह हमने वहाँ के स्थानीय लोगों को नियुक्त कर दिया कि भाई रोज़ रोज़ आना हमारा संभव नहीं है, तो आप आइए और खाने के पैकेट यहाँ से लेके जाइए। और उससे अच्छा भी हुआ, नए लोगों से मुलाकात हुई, नए लोगों से जुड़ाव हुआ। और उसका सबसे बड़ा देखिए आप कि जब ये लॉकडाउन खुल गए, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहे थे, लोग मेरे पास फ़ोन करते थे, भाई साहब रोजगार नहीं मिल रहा है, क्या करें? मैंने कहा भाई आओ।
कलमकार कार्यालय में छुटमुट जो काम होते हैं उस टाइप से, मैंने भाई आप ये, आप लोग ये करो, क्योंकि किताबें हमारी लॉन्च होने जा रही थी तो काम काफ़ी कुछ हमारे भी पेंडिंग थे। उनको बुला के उनसे उस टाइप के काम करवा के उनकी जो दिहाड़ी बनती थी वो दी कि किस तरह, क्योंकि संकट एकदम नहीं आया टलता है और आज भी संकट टला नहीं है, संकट आज भी बरकरार है। मेरा मानना है पहले से ज़्यादा। अभी भी हम जिक्र करते हैं पूरे कोरोना काल में चारों लॉकडाउन के दौरान दुर्गापुरा में एक पॉजिटिव नहीं आया था, एक व्यक्ति संक्रमित नहीं हुआ था, जबकि हम फील्ड में जा रहे थे, खाना बांट रहे थे, सारा काम कर रहे थे। आज स्थिति यह है कि दुर्गापुरा में रोजाना कभी 25, कभी 30, कभी 40 पूरे परिवार के परिवार कोरोना संक्रमित आ रहे हैं। माँ चारों लॉकडाउन के दौरान केवल जयपुर में परकोटा जिसे कहते हैं पुराना जयपुर, केवल संक्रमित वहां आ रहे थे, बाहर कहीं संक्रमित नहीं थे कोई आ रहे थे। आज स्थिति यह है कि जयपुर के जो बाहरी इलाके हैं, मानसरोवर, मालवीय नगर, सांगानेर, बड़ी संख्या में रोजाना जयपुर में रोजाना साढ़े तीन तीन सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ केस। बड़ा दुर्भाग्य है, लोग अभी भी इसको गंभीरता से नहीं ले रहे। मेरी सबसे अपील है कि कृपया सरकारी दिशा निर्देशों की पालना करें, सोशल डिस्टेंस, मास्क लगाने का काम, खुद को सैनिटाइज करने का काम ये अवश्य करें। ये जो मेरा ये चार लॉकडाउन का जो अनुभव है उसके कारण बता रहा हूं कि अगर आप स्वयं को सुरक्षित रखेंगे तो आप बहुत लोगों को सुरक्षित रख पाएंगे। हमको खुद को डर था कि अगर हम जो खाना बांट रहे हैं, इतना काम कर रहे हैं, गलती से अगर हम में से कोई संक्रमित हो गया तो जिन लोगों को हम खाना बांट रहे हैं वो लोग तो उस सुविधा से वंचित हो ही जाएंगे, लेकिन हम भी हमारा जो मिशन है उसको पूरा नहीं कर पाएंगे। इसीलिए जहां खाना भी बन रहा था वहां भी हमने इस पूरी बातों का ध्यान रखा कि बिल्कुल दूरी बना के सब कुछ।
तो साथियों, आप सबसे बात करके अच्छा लगा। आपके निरंतर कमेंट्स आते जा रहे हैं कि जैसा कि सब जानते हैं, कलमकार मंच एक ऐसी संस्था है जहां सब समान हैं। कलमकार मंच की विचारधारा है कि इसके लिए ना कोई स्त्री, ना कोई पुरुष, ना कोई जाति, ना कोई धर्म, ना कोई बड़ा, ना छोटा, सब समान। लेकिन हाँ, लेखक लेखक होना बहुत ज़रूरी है। इस सोच के साथ कलमकार मंच को बनाया गया। कलमकार मंच में देश के बहुत स्थापित और वरिष्ठ साहित्यकार संरक्षक मंडल में भी हैं, परिवार के सदस्य भी हैं और नए कलमकार भी काफ़ी बड़ी संख्या में कलमकार के साथी हैं। हमारे यहाँ ना कोई पद है, ना कोई मेंबरशिप फीस। जो जिस माध्यम से कलमकार से जुड़ गया वो इस परिवार का सदस्य बन जाता है। और इस समान सोच का ही परिणाम है कि पिछली बार भी हम 21 किताबें लेके आए थे, जिसमें 8-10 देश के स्थापित लेखकों की किताबें थीं और 8-10 नए लेखकों की। इस बार भी यही है, जो हम 26 किताबें लेके आए हैं उसमें 10-12 स्थापित लेखक हैं, बाकी नए रचनाकार हैं। और खाली साहित्य ही नहीं, जैसा कि जिस प्लेटफॉर्म से मैं बोल रहा हूँ, जन सरोकार मंच, तो मानव होते के, होने के नाते हमारा ये दायित्व बनता है कि जो जन सरोकार से जुड़े मुद्दे हैं उनमें भी हम उतने ही एक्टिव रहें, उतने ही आगे रहें जितना हम हमारी साहित्यिक गतिविधियों में रहते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।